हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग बात करेंगे class 10 के इंग्लिश के चैप्टर की, ठीक है। तो ये आप लोग का जो चैप्टर है उसका नाम है a letter to god, और इस चैप्टर का जितना ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चन तो पहले पहले करवा दिया, और इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन इस सत्र में आप लोग को करवाने वाला हूँ। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन क्या रहा है कि वाट, देखो where was Lencho house located. Lencho का हाउस कहाँ पे था, उसका घर कहाँ पे था। क्योंकि ये कहानी हम पहले भी बात कर चुके हैं कि लेंचो एक किसान था, ठीक है, और उसने गॉड को लेटर लिखा था, कुछ पैसे मांगे थे क्योंकि उसका फसल बारिश के कारण तबाह हो गया था, ठीक है। तो ये मैं हल मैंने पहले ही बात कर चुका हूँ कि ऑब्जेक्टिव में जब मैं जब मैं पढ़ा रहा था तब, ठीक है। अगर आप लोगों ने ऑब्जेक्टिव वाला सेशन नहीं देखा है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना पहले शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से, फिर एक बार पढ़ते हैं कि where was Lencho's house located, और लेंचो का घर कहाँ पे था। तो, तो Lencho's house was located on the top crest of low hill. Lencho का घर कहाँ पे था? जो हिल था, पहाड़ी इलाके था, पहाड़ी इलाके के नीचे वाली जगह में उसका घर था, ठीक है। पहले क्वेश्चन को हम देख लिए, दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन में कि है why did Lencho keep gazing at the sky. Lencho जो है आसमान की ओर क्यों देख रहा था, आसमान की ओर क्यों देख रहा था? तो आसमान की ओर देखने का ये वजह है क्योंकि लेंचो को खेत को पानी की ज़रूरत थी, ठीक है, ये इसीलिए तो देख रहा था। तो देखो Lencho kept, kept gazing at the sky because his crop needed water and he was expecting for the rain, ठीक है, उसके फसल को पानी की ज़रूरत थी और वो उम्मीद कर रहा था कि बारिश होगी। तो ये आपका इसका दूसरा क्वेश्चन का सही आंसर हो गया। देखिए तीसरा क्वेश्चन क्या है कि what was the effect of the rain on the crop. जब बारिश हुआ तो उसका फसल पर क्या प्रभाव पड़ा। तो पहले बात कर चुके हैं कि फसल उसका पूरी तरह से तहस नहस हो गया, बर्बाद हो गया। देखो the heavy rain and storm destroyed his all crops. जो भाई जो भारी बारिश हुआ इसकी वजह से पूरे फसल उसके बर्बाद हो गए। चलिए उसके बाद का क्वेश्चन देखते हैं, चौथा नंबर का क्वेश्चन देखिए कि who sent money to Lencho. Lencho को पैसा कौन भेजता है, ठीक है। तो क्योंकि लेंचो, लेंचो का जब फसल बर्बाद हो जाता है तो वो गॉड को लेटर लिख के एक सौ रुपये पैसा मांगता है, तो लेकिन गॉड तो पैसा नहीं भेज सकता है, तो फिर पैसा किस कौन भेजा। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि who sent money to Lencho, Lencho को पैसा कौन भेजता है। तो लिखा होता है कि post master send the money to Lencho, post master Lencho को पैसा भेजता है। फिर आप देखते हैं पांचवा क्वेश्चन की ओर। पांचवा देखिए, what did what did Lencho write in the second letter to God. देखिए सेकेंड लेटर में गॉड को वो क्या लिखता है। पहला बार जब लेटर लिखा हुआ होता है गॉड तो, तो उसमें सत्तर रुपया मांगा होता है, लेकिन वो सब सत्तर एक सौ रुपये मांगा। जब पहला बार लेटर लिखता है तो वो एक सौ रुपये माँगता है, लेकिन उसे मिलते हैं सत्तर पीसो, तो गुस्सा आ जाते हैं। तो फिर वो क्या करते हैं कि वो दोबारा दूसरा लेटर लिखते हैं। तो क्या लिखते हैं देखिए, from his first letter Lencho got only seventy pesos. जब पहले बार पत्र लिखा था उसे सत्तर पीसोस मिले थे। So he wrote second letter, दोबारा लेटर लिखते हैं second letter, I requested God to send remaining thirty pesos. God को लेटर लिख के बोलता है कि जो बाकी बचे तीस रुपये तीस पीसोस हैं वो फिर से भेज भेज दें। He also requested not to send the money through the mail. वो गॉड से रिक्वेस्ट करता है कि पैसा मेल के थ्रू ना भेजे, क्योंकि कि पोस्ट ऑफिस के जो एम्प्लॉई जो है तो कर्मचारी लोग हैं वो बंच ऑफ क्रूक हैं, यानी कि पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉई लोग हैं जो काम करने वाले लोग हैं वो ठगने वाले लोग हैं, वो वो पैसा ले लेते हैं। तो इसलिए बात करता है कि मेल के send the money through the mail, mail से ही पैसा भेजने बोलता है। फिर देखिए छठा क्वेश्चन कि why did Lencho call the post office employee as a bunch of crook. देखिए यहाँ पर है बंच ऑफ क्रूक यानी ठगों का टोली। लेंचो जो है पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी लोग हैं, जो काम करने वाले लोग हैं, तो उसे ठग कहते हैं, बोलते हैं कि वहाँ के लोग ठगने वाले। तो ये ठग क्यों कहते हैं, इसको लेकर इसमें क्वेश्चन है। तो चलिए इस क्वेश्चन को देख लेते हैं क्या है इसका आंसर। लेंचो यहाँ पर लिखा हुआ Lencho believed Lencho believed that the post office employee had stolen thirty pesos. Lencho को क्या लगता है कि पोस्ट ऑफिस को जो कर्मचारी लोग हैं उसने उसका थर्टी पीसोस पैसा ले लिया है। तो क्या करता है, out of the hundred sent by by God. उनको लगता क्या कि जो एक गॉड ने उसे एक सौ रुपये भेजे थे, एक सौ पैसे पैसे भेजे थे और सत्तर सत्तर रुपये ही उसके पास पहुँचे थे, तो यानी कि तीस पैसे तो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ लोगों ने ले लिया। तो इसे लगता है कि पोस्ट ऑफिस के लोग ठगने वाले हैं। तो according to him according to him God could neither have made the mistake of sending less money nor nor could he had denied his request, so he called the post office employee a bunch of crook. देखिए पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉय को बंच ऑफ क्रूक क्यों कहता है, क्योंकि उसे लगता है कि गॉड कभी गलती कर नहीं सकता, और जब गलती कर नहीं कर सकता यानी कि अगर सत्तर पैसे मांगे हैं तो सत्तर ही नहीं एक सौ पीसेस मांगे, तो पहले एक सौ पीसेस मांगे तो एक सौ पीसेस मांगे तो एक सौ रुपये एक सौ पीसेस ही देंगे, लेकिन मुझे तो मिला सत्तर पीसेस, तो यानी कि तीस पीसेस तो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉय ने ले लिया है। तो इसलिए उसे लगता है कि पोस्ट ऑफिस के जो लोग होते हैं वो ठग रहे हैं, ठगों की टोली है। चलिए बढ़ते हैं सातवें नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए why did Lencho write a letter to God. Lencho जो है गॉड को लेटर क्यों लिखता है, तो लेटर इसलिए लिखता है क्योंकि उसके फसल बर्बाद हो चुके होते हैं और उसे सख्त पैसे की ज़रूरत होती है ताकि वो अपने परिवार को आ, आने वाले समय के लिए खिला सके। ठीक है, तो देखिए आंसर देखते हैं कि Lencho's crop were completely destroyed by heavy rain. Lencho को जो फसल थे वो पूरी तरह से बर्बाद हो चुके होते भारी बारिश से एंड स्टॉर्म, और बारिश बारिश और तूफान से उसके फसल बर्बाद हो चुके होते। ठीक है, he had left nothing to feed his family, उसके पास कुछ नहीं बचा था जो वो परिवार को खिला सके। तो so he wrote a letter to God for help and demanded hundred pesos. उसने गॉड को लेटर लिखा कि ताकि मदद करे और वो एक सौ पीसोस की उसने डिमांड करी। ठीक है, फिर बढ़ते हैं ये आठवां क्वेश्चन पे। आठवां क्वेश्चन है why did why and how did post master help Lencho? Post master ने लेंचो का हेल्प कैसे किया, मदद कैसे किया? तो देखिए क्वेश्चन के देखिए कि the post master was determined to help Lencho. Post master ने जब लेंचो को लेटर दिखा तो उसे पूरी तरह से पहले तो सबसे पहले वो हंसा, लेकिन बाद में सीरियस हो जाता है क्योंकि उसे उसे लगता है कि लेंचो का गॉड पर से विश्वास टूटना नहीं चाहिए। तो क्या करता है वो, उस सोच लेता है कि हम गॉड को गॉड को अगर लेटर लिखा है तो लेंचो को हम कुछ पैसा अपने तरफ से भेज देंगे। तो he did not want Lencho's faith in God to be shaken, so he so he he said to his employee, said to होना चाहिए, said to employee and friends to help Lencho. क्योंकि पोस्ट मास्टर चाहता था कि लेंचो लेंचो का जो गॉड पर विश्वास है वो ना टूटे, और इसलिए वो अपने एम्प्लॉय लोग, अपने अपने कर्मचारियों लोग को और अपने दोस्तों को कहता है कि मदद करे कुछ पैसे इकट्ठा करने में। He also contributed a part of his salary for his act for this act of charity. और पोस्ट मास्टर ने भी अपने जो सैलरी का कुछ भाग उसमें मिला दिया ताकि वो लेंचो को भेज सके। And he was able to arrange seventy pieces, वो सत्तर पीसेस को अरेंजमेंट कर लिया और फिर लेंचो को भेज दिया। ठीक है, तो इस तरह से लेंचो को सत्तर पीसेस भेजकर उसका मदद किया। तो ये आपका रहा, ये आपका आखिरी क्वेश्चन था इस सेशन का। मिलते हैं अब नेक्स्ट।